नमस्कार, मैं हूं आपके साथ डिंपल शर्मा और फर्स्ट इंडिया का खास शो विधानसभा लेकर आप पहुंचे हैं हम Dantaramgarh विधानसभा सीट पर। वो सीट जहां पर पहली बार विधायक बने भैरव सिंह शेखावत, उसके बाद देश के दिग्गज नेताओं में भी शुमार हुए, मुख्यमंत्री रहे Rajasthan के और उपराष्ट्रपति भी बने। खास सीट भी है। पंद्रह बार विधानसभा चुनावों में से नौ बार congress का ही कब्जा रहा, ये कह सकते हैं congress का विश्वस्त किला है। लेकिन बीजेपी को यहाँ पर चुनौती हुई अपना खाता खोलने में। लेकिन इसके अलावा जो बाकी की पार्टियां उन्होंने यहाँ पर कभी अपनी जगह बनाई, सीपीएम ने अपनी जगह बनाई। लेकिन आज बात होगी दोनों ही पार्टियों से, तीनों ही पार्टियों से कि यहाँ पर मुद्दे क्या हैं जनता के भी, क्योंकि फर्स्ट इंडिया ग्राउंड जीरो पर इसलिए आया कि जनता के मुद्दे तो जाने ही, साथ ही साथ जनता के लिए विकास कार्य कितने किए हैं, कितने के वादे किए और कौन से पूरे अभी तक नहीं हुए, उन पर भी बातचीत होगी। सभी पक्ष यहाँ पर आमने सामने हैं, सवाल भी यहीं पर होंगे, जवाब भी यहाँ पर होंगे। congress अपनी योजनाओं के पुल पर प्रचार प्रसार कर रही है, बीजेपी इस बात को लेकर विश्वस्त है कि जो पैटर्न और जो ऐतिहासिक एक तरह से रहा है, एक बार congress एक बार बीजेपी का, उसी के दौरान बीजेपी भी यहाँ पर जीत दर्ज करेगी। लेकिन अलग अलग सीट का अलग अलग गणित होता है, यहाँ की क्या गणित होगी बातचीत में निकलकर सामने आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और करते हैं इनसे बातचीत।
नमस्कार, मैं तृप्ति गौतम और लगातार जो हम यहाँ पर बातचीत कर रहे हैं, हमारा जो कारवां है हर विधानसभा जा रहा है, वहाँ के जनता से बात करते हैं, वहाँ के पार्टी समर्थकों से बातचीत करते हैं। तो यहाँ पर तीनों ही पार्टियाँ, चारों ही पार्टियाँ मौजूद है, आम जनता यहाँ पर मौजूद है। तो जानेंगे एमएलए का रिपोर्ट कार्ड, क्योंकि जिन वादों पर यहाँ पर विधायक आए थे, जिन वादों पर जनता से वादे किए गए थे कि भाई ये काम होगा, क्या वो काम हुआ? क्योंकि कुछ ही दिनों में विधानसभा चुनाव है और जनता तय करेगी कि किस ओर जाना है, तो उन मुद्दों पर ही तय करेगी कि कौन सा काम हुआ और कौन से काम से जनता आहत में है। शुरुआत मैं यहाँ पर बीजेपी से ही करना चाहूंगी। एक बार बीजेपी एक बार congress का Rajasthan का पैटर्न रहा है, तो कितना कुछ कह सकते हैं, खुश है कि इस बार बीजेपी आएगी और क्या कुछ चुनौती रह सकती है इस सीट पर बीजेपी को?
सौ प्रतिशत बीजेपी इस बार Rajasthan में सरकार बना रही है। और रही दांतारामगढ़ की बात, तो दांतारामगढ़ में देखिए जातिगत आधार पे अभी तक जो चुनाव हुए हैं उसमें congress को सफलता ज़रूर मिली है, लेकिन आने वाले समय में सब जातिगत आधार पे जो रणनीति ये लोग रच के और अपनी राजनीतिक रोटियां जो सेकते हैं, जनता को समझ में आ गया है। विकास के नाम पे यहाँ पर कुछ भी नहीं हुआ है। आज भी परिस्थिति जो की त्यों है। आप सड़क देख लीजिए, जल देख लीजिए या रोजगार देख लीजिए। सड़क की भी बहुत बुरी स्थिति है, आप भी चल के आए हैं तो आपने भी देखा होगा। और जल को लेके इन इन्होंने अभी तक के कोई भी कहीं पे भी ऐसा कोई काम नहीं किया है कि वो इनको जनता वोट दे। आज आपको बताऊं कि 2014 से जब से नरेंद्र मोदी जी की सरकार बनी है, उन्होंने 2018 में एक अलग से डिपार्टमेंट पानी की समस्या को लेकर जल शक्ति मंत्रालय बनाया है और उनके जो मंत्री हैं वो भी Rajasthan से हैं।
लेकिन उनके पास जाके और अगर इस सरकार चाहती तो बहुत कुछ कर सकती थी, लेकिन सरकार ने ऐसा कुछ किया नहीं है। जो धनराशि सेंटर से आई उसको भी ये खर्च नहीं कर पाए हैं।
चलिए, मेरा एक सवाल और यहाँ पर बनता है। यहाँ पर साफ तौर पर बीजेपी कह रही है कि भाई जो congress है उन्होंने काम नहीं किया, यहाँ के जो विधायक है congress के टिकट पर जीते वीरेंद्र जी ने बिल्कुल काम नहीं किया। तो मुझे ये बताइए कि कौन से ऐसे वादे थे जो चुनाव से पहले किए गए थे और जनता को यहाँ पर था कि भाई अगर ये आते हैं तो ये वादे पूरे होंगे, पर वो नहीं हुए?
देखिए, सबसे बड़ा मुद्दा है पानी का। ये डार्क जोन है और बहुत लंबे समय तक एक परिवार का, यूँ कहें एक परिवार का राज रहा, लेकिन कभी उन्होंने चिंता नहीं की कि पानी की समस्या का समाधान किया जाए, या नहर के लिए डीपीआर बनाई जाए या नहर लाई जाए। सरकारी कॉलेज का मुद्दा है, यहाँ पर सरकारी कॉलेज अभी तक नहीं बनी है। सड़कें आप देखिए पूरी टूटी पड़ी है और विकास के नाम पे कुछ नहीं है, युवाओं के साथ छलावा हुआ है। उद्योग धंधे के नाम पे कोई उद्योग यहाँ पे स्थापित नहीं किया गया है। तो हर साइड से मैं ये कहूँगा कि यहाँ के विधायक फेल हुए हैं।
देखिए डिम्पल, साफ तौर पर ये कहना है विपक्ष का कि यहाँ पर जितने भी वादे congress ने किए थे सभी नहीं पूरे हुए, कुछ भी पूरा नहीं हुआ, चाहे सड़कों की बात कर ले, शिक्षा की बात कर ले, उद्योग की बात कर ले, सारे ही कामों में congress यहाँ पर फेल रही है। तो सवाल यही बनता है।
देखिए बिल्कुल तृप्ति, जो वादे हैं उन पर तो बात होगी, लेकिन अभी एक वहां से बात सामने आई कि जातिगत समीकरण पर इतनी चीजें यहाँ पर हुई है इसलिए विधायक यहाँ पर जीते, लेकिन जातिगत समीकरण से एक दो बार जीत सकते हैं, नौ बार पंद्रह बार में से नौ बार congress का कब्जा रहा, क्या कारण मानते हैं?
यहाँ का मुख्य मुद्दा विकास ही रहा है। विकास की बदौलत ही congress यहाँ जीतती आई है और जीतेगी। जैसा अब उन्होंने कहा, विकास के नाम पे मैं आपको कहना चाहता हूँ कि चाहे आप सर्वे कर लें पूरे डिस्ट्रिक्ट का, जितने हायर सेकेंडरी स्कूल्स दांतारामगढ़ में किसी भी तहसील में नहीं है, और मैं तो ये कहूँगा किसी भी Rajasthan की किसी भी तहसील में नहीं है। और जितनी सड़कें पिछले पाँच साल में दांतारामगढ़ तहसील में विधायक वीरेंद्र सिंह ने बनवाई, किसी भी एमएलए ने नहीं बनाई। विकास का मुद्दा ही है जिसकी वजह से वो जीतते आए हैं। परिवार की जो बात कही है, आज परिवार नहीं चलता लेकिन विकास चलता है। उन्होंने विकास कार्य किए और नारायण सिंह जी जो वीरेंद्र जी के पिताजी हैं, उनका मुख्य आइडेंटिफिकेशन Rajasthan में यही रही है कि वो एक Rajasthan के ईमानदार नेता हैं।
सीपीएम ने एक बार यहाँ पर खाता खोला है अपना, उसको लेकर क्या कहना चाहेंगे कि क्या है यहाँ पर, क्यों बीजेपी से टक्कर के बाद अगर ये कहे कि congress से congress के बाद यहाँ पर सीपीएम ने खाता खोला, क्या कारण मानते?
सीपीएम ने दांतारामगढ़ में खा, खाता खोला है, किसान और मजदूर के संघर्ष के कारण खाता खोला है और किसान और मजदूर की लड़ाई लड़ी है।
जनता भी देखती है, कुछ समय तक देखती है, लेकिन आखिरकार काम पर ही वोट मिलता है। लंबे समय तक अगर किसी को टिकना है मैदान में तो काम पर ही वोट मिलता है। तो ऐसा क्या कारण रहा कि वो काम भाजपा का नहीं देख पाई जनता और congress का देख रही थी? उसके अलावा भी तो दूसरी पार्टी का खाता खोला है और उसके टक्कर में जहां पर भाजपा थी congress के, उसे छोड़कर सीपीएम ने यहाँ पर खाता क्यों खोला? भाजपा को वो मौका मिलना चाहिए था अगर भाजपा ने काम किए थे।
यहाँ पर आरोप भाजपा लगा रही है, कितनी सच्चाई है? क्योंकि सड़कों को लेकर अभी कहा गया है कि यहाँ से ज्यादा लंबी सड़क कहीं है ही नहीं।
यहाँ पे 212 गांव है। जो ये डार्क जोन है वहाँ पे हर घर के अंदर ये स्थिति हो जाती है गर्मियों के अंदर कि छह सौ रुपये में, जिसकी वहाँ पे अन्न की भी व्यवस्था नहीं है, वहाँ पे वो छह सौ रुपये के अंदर पानी उसको टैंकर लाना पड़ता है और अपना घर चलाना पड़ता है। ये स्थिति यहाँ की दांतारामगढ़ की है।
पहला सवाल सीधा सा यही है कि अगर यहाँ पर काम नहीं हुआ था तो यहाँ पर जनता ने congress को दोबारा वोट क्यों दिया, दोबारा क्यों, कितनी बार वोट दिया और भरोसा भी congress पर ही जताया?
मेरे साथी भोपाल सिंह जी ने अभी कहा कि अगर सीनियर सेकेंडरी स्कूल की बात करें तो इस दांतारामगढ़ में सबसे ज़्यादा है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि वसुंधरा जी की सरकार ने एक आदेश में प्रत्येक ग्राम पंचायत हेडक्वार्टर पे सीनियर सेकेंडरी स्कूल खुलाया, प्रत्येक ग्राम पंचायत हेडक्वार्टर पे एक गौरव पथ, शानदार गौरव पथ बनवाया।
डिम्पल, देखिए यहाँ पर दो बातें हैं। जो एक बात हमें अमूमन हर जगह से सुनने को मिलती है, कई वो ये है कि भाई बीजेपी की ही योजनाओं को congress ने रीनेम किया है, इसको लेकर करारा जवाब भी मिलता है congress की ओर से, तो उसको लेकर भी जरा पूछेगा। और दूसरी बात, ये डार्क जोन क्या है, क्यों वहाँ के घरों में लोगों को टैंकर डलाने की जरूरत पड़ रही है? क्योंकि जो पानी का मुद्दा है वो तो चुनाव से बहुत सालों पहले का है, तो अब तक उस पर काम क्यों नहीं हुआ?
ऐसे कौन से मुद्दे जिसको लेकर काम होना चाहिए था लेकिन अब तक नहीं?
ऐसा है, देश की आज़ादी को छिहत्तर साल पूरे हो गए और छिहत्तर साल में congress और भारतीय जनता पार्टी का राज रहा है और इनका वायदा रहा है। छिहत्तर साल बाद में दांतारामगढ़ के लोग आज फ्लोराइड युक्त पानी टैंकर खरीद के पी रहे हैं। इससे ज़्यादा शर्म की बात नहीं हो सकती।
दो तरह की बातें हैं यहाँ पर कि एक तरफ congress कह रही है कि विकास यहाँ पर इतना हुआ है कि कितने भी यहाँ पर सर्वे करा लीजिए, विकास यहाँ पर कहीं हुआ है, विधायक ने यहाँ पर किया है और इसीलिए बार बार congress के साथ जाती है जनता। दूसरी तरफ अगर दूसरी पार्टी से बात करते हैं तो उनका कहना है कि दोनों ही पार्टियों ने वो वादे पूरे नहीं किए जो वादे पूरे होने चाहिए थे, चाहे वो भाजपा से हो चाहे congress से हो। अभी भी फ्लोराइड युक्त पानी यहाँ पर पिया जा रहा है। पानी जैसा मुद्दा ग्रामीण क्षेत्र में ज़्यादा काम करने की ज़रूरत होती है पार्टियों को ताकि जनता को राहत मिल सके, और उन पर जब काम नहीं होता तो जनता आगे विश्वास कैसे जताएगी? एक न, किसी ना किसी पार्टी को मौका देगी, और अगर काम कोई नहीं करेगा तो इसमें जनता का क्या कसूर है? जनता तो वोट देती है, लेकिन वो वादे क्यों नहीं पूरे होते जब सत्ता में आ जाते हैं तब?
बिल्कुल, मूलभूत सुविधाओं को लेकर यहाँ पर बातचीत हो रही है। अगर वो सुविधाएं ही जनता के पास नहीं है तो बाकी की बातें क्या ही करना। congress के पास में इतना कार्यकाल रहा है कि कोई अगर योजना शुरू भी होती तो उसको खत्म तक करने का पूरा का पूरा अंतराल इनके पास रहा। क्यों पानी का मुद्दा यहाँ पर लोगों के पास है, क्यों पानी का मुद्दा भाजपा के पास है? भाजपा की अगर मैं ना मानूं तो सीपीएम भी यही मुद्दा उठा रही है और मैं आम जनता से भी थोड़ी देर में बातचीत करूंगी और पूछूंगी उनसे। लेकिन सबसे पहला मेरा सवाल आपसे ये है कि हम लगातार congress के लूप होल्स गिनवा रहे हैं कि congress ने क्या नहीं किया। आप मुझे बताइए, भाजपा कितनी एक्टिव रही है congress के कार्यकाल में? भाजपा ने क्या कुछ काम यहाँ की जनता के लिए किए?
यहाँ पानी की बहुत बड़ी समस्या है। अभी देखने को मिला है कि जैसे ही गर्मियों का सीज़न होता है तो congress वादा करती है कि हम हर घर आपको टैंकर भेजेंगे, पानी के कहीं सुविधा नहीं है तो आप टैंकर भेजेंगे। एक भी मेरे गांव में बड़ी सुविधा है,
कहा जाता है congress की ओर से कि पानी की सुविधा नहीं है, टैंकर जरूर आएंगे और वो नहीं आते,
बहुत बड़ी समस्या, ज़रूर आएंगे, नहीं आते हैं और कहीं आए भी नहीं। और सड़क की हालत आप देखते हो, खाटू श्याम जी से आप दांतारामगढ़ हो, जो मेन सड़क है
पर ये तो कह रहे हैं कि सिर्फ एक सड़क को छोड़ दो, बाकी सड़कें तो अच्छी हैं, ये कहना है इनका।
अपने यहाँ से मैं देखो एक यहाँ का सेंटर गाँव में एक सेंटर खाटू श्याम जी से आता हूँ और खाटू श्याम जी से मैं बात बता दूँ, चल रहा है, पता है भाई चुनाव नज़दीक आ रहे हैं तो वहाँ काम होना ज़रूरी है। तो खाटू श्याम जी से दांता रामगढ़ की सड़क में इतने गड्ढे हैं कि आए दिन घटनाएं होती रहती है।
ये बात तो ये बात तो congress की ओर से भी मानी गई है कि खाटू श्याम जी के अलावा जो सड़कें हैं वो सही है। एक सेकंड, अगर आपसे जानना चाहूँ तो युवाओं को लेकर क्या कुछ काम है जो यहाँ पर congress करना चाहती थी पर नहीं कर पाई?
इंफ्रास्ट्रक्चर में 2014 के बाद में जो काम हुआ है, माननीय नरेंद्र मोदी जी की सरकार आने के बाद में जो गडकरी साहब ने किया है, उतना वैसा काम कहीं नहीं हुआ है। और अभी जो ये भाई साहब बता रहे थे ना कि गजेंद्र सिंह जी, तो ये ये जो योजना है इसको लागू करने में समय लगता है। कोई होद में से पानी की बाल्टी निकालने का काम थोड़ी है कि बाल्टी निकाल दी पानी हो गया, समय लगेगा। मंत्रालय बनाया तो काम भी होगा, सारी चीजें होंगी।
चलिए, जो बातें हैं वो लगातार हम जानते रहेंगे क्योंकि जो भी मुद्दे हैं वो यहाँ पर जानेंगे। आरोप का जो सिलसिला है वो यहाँ पर देखेंगे क्योंकि विपक्ष लगातार यहाँ पर घेर रहा है विधायक को कि यहाँ पर काम नहीं हुए। तो दूसरा congress का ये कहना है कि आप सर्वे करवा लीजिए, इतने आश्वस्त है कि सारे ही काम हुए हैं। कुछ बातों को नकारते हैं, कुछ बातों को एक्सेप्ट भी करते हैं कि जो खाटू श्याम जी वाली रोड है वो सही नहीं है, लेकिन ये कहना है कि बाकी की सारी रोडें सही है। पीएससी, सीएससी स्कूलों को लेकर यहाँ पर लगातार सर्वे करवाइए, यहाँ से ज्यादा विकास कहीं नहीं हुआ।
देखिए बिल्कुल इतनी सारी चीजें अब तक जानी है, मुद्दों पर कई बातचीत अब तक हुई है और दोनों ही पार्टियों के अपने अपने दावे हैं। बीजेपी का यहाँ पर खाता नहीं खोलना एक तरीके से, क्योंकि यहाँ पर काम congress के अगर देखे जनता ने, जनता गई congress के साथ और इतनी बार congress ने यहाँ पर जीत दर्ज करी है। दोनों ही पक्षों की अलग अलग बातें सामने आ रही है, मुद्दों पर कई बातें और भी होंगी, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। लगातार हम यहाँ पर बातचीत कर रहे थे, तीनों चारों पार्टियां यहाँ पर मौजूद है, आम जनता यहाँ पर मौजूद है। आरोप प्रत्यारोप का जो सिलसिला है वो यहाँ पर लगातार जारी है और एक जो सवाल सभी के मन में है कि यहाँ पर लगातार घेरा जा रहा है congress को कि यहाँ पर काम नहीं हुआ, विकास नहीं हुआ, एक भी काम नहीं हुआ, ये कहना है भाजपा का और सीपीएम का भी। तो ये सवाल उठता है कि अगर काम ही नहीं हुआ तो इतनी बार भरोसा कैसे जताया जनता ने? लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जनता ने अब तक भरोसा जताया हो तो आगे भी जताए, क्योंकि एमएलए का रिपोर्ट कार्ड यहाँ पर हम देख रहे हैं। जिन वादों पर एमएलए आए थे उसमें कितनी वादा खिलाफी हुई और कितने वादे पूरे हुए वो भी हम जनता को बताएंगे, हमारे दर्शकों को बताएंगे, सामने बैठी सरकारों को भी बताएंगे कि यहाँ की जनता कितनी त्रस्त है, कितनी राहत और कितनी आहत में और आगे आखिर क्या चाहती है। तो डिम्पल, अब तक हमने बात की संक्षिप्त में, अब बात कर लेते जरा रैपिड फायर में, एक एक लाइन में जानिए इनके वो मुद्दे जिस पर ये पार्टियां आगे लड़ने वाली है और आम जनता से भी जानिए कि कौन से ऐसे मुद्दे जिनसे वो परेशान है।
देखिए बिल्कुल अगर मुद्दों की बात करें, क्योंकि फर्स्ट इंडिया चुनावी मुद्दे तो जान ही रहा है, यहाँ पर महिला एक मौजूद है, मैं अगर आपसे वो चुनावी मुद्दा जानना चाहूँ, congress इतनी योजनाएं प्रचार प्रसार कर रही है, दूसरी तरफ भाजपा कह रही है, क्या कारण मानती है कि congress को यहाँ पर जीत मिली और भाजपा को नहीं मिली?
congress को इसलिए जीत मिली क्योंकि congress लगातार है वो विकास कार्य को चुनी है।
कौन सा काम विधायक जी ने नहीं करवाया? आज सड़कों का सुदृढ़ीकरण देख लो, गांव-गांव ढाणी ढाणी महानगरों की तरफ पगडंडी देख लो, हर गुआड़ गुआड़ में डामरीकरण की सड़क मिलेगी। दूसरी चिकित्सा के क्षेत्र में देख लो, बीजेपी की सरकार ने है वो उप स्वास्थ्य केंद्र वगैरह ऐसे बंद करवाए, आज स्कूलें बंद करवाई है। आज मैं चिकित्सा के क्षेत्र में देख रही हूँ कि एक पंचायत में तीन तीन चार चार उप स्वास्थ्य केंद्र है। जहाँ पीएचसी नहीं बनने थे वहाँ पीएचसी बननी है, जहाँ सीएचसी नहीं बनने थे वहाँ सीएचसी बने हैं। हमारी जो बालिकाएं थी वो बारहवीं पास के बाद उन्हें सीकर उस शिक्षा के लिए जाना पड़ता था, जयपुर उस शिक्षा के लिए जाना पड़ता था। आज वो बालिकाएं यहीं शिक्षा दांतारामगढ़ में ग्रहण कर रही है। उनके लिए महाविद्यालय हमारे वर्तमान विधायक वीरेंद्र सिंह जी लेके।
चलिए, शिक्षा को लेकर अलग बात है, यहाँ पर और चीजें पूछना चाहेंगे। ऐसे कौन से मुद्दे हैं चुनावी मुद्दे, अगर इतना काम अब तक हुआ है, इस बार विधानसभा चुनाव में थोड़ी सी चुनौती होने वाली है क्योंकि इस बार ये भी कहा जा रहा है कि भाजपा पूरे जोर शोर से आने वाली है, तो क्या कहेंगे congress के पास इस बार क्या नया चुनावी मुद्दा है जिसको लेकर दोबारा आएगी?
सबसे पहले तो मैं फर्स्ट इंडिया को ये आभार व्यक्त करना चाहूँगा कि आप इस विकास स्थली दांतारामगढ़ विधानसभा में आप पधारे, आपका स्वागत और अभिनंदन और वंदन। हमारे दांतारामगढ़ में क्या नहीं हुआ, वो सब कुछ हुआ जो एक क्षेत्र में विकास होना चाहिए। हम सब नागरिक संतुष्ट हैं।
मैं एक चुनावी मुद्दा पूछना चाहूँ, सिर्फ वो एक चुनावी मुद्दा जिसको लेकर इस बार congress आएगी दोबारा।
ये विकास के कई मुद्दे हैं।
चलिए, विकास के मुद्दे, और कौन सा मुद्दा है जिसको लेकर आप मानते हैं कि congress है?
विकास का मुद्दा,
विकास के मुद्दे पे आएगी
का मुद्दा है सिर्फ। अच्छा, congress इतनी योजनाएं लेकर आई, महंगाई राहत कैंप है, चिरंजीवी बीमा योजना है, शिक्षा को लेकर है, उसको लेकर क्या है, ग्राउंड जीरो पर क्या हाल है?
नहीं, ये बहुत अच्छा है और जो भी यानी जनता है ना, सब वोट congress को ही देगी। मैं आपको बता दूं, बिजली फ्री है और दस लाख का जो बीमा है और चिरंजीवी है।
ये माना जाए कि congress का जो मिशन रिपीट है वो इस बार पूरा करने में सक्षम होगी?
जरूर, congress एक सौ छप्पन के ऊपर आएगी, congress 101 परसेंट वापस आएगी।
चलिए, अलग अलग चीजें यहाँ पर सामने आ रही है। आरएलपी यहाँ पर मौजूद है, इनसे पूछना चाहेंगे। अभी तक सभी पार्टियों से यहाँ पर बात हुई, भाजपा से बात हुई, congress से बात हुई, सीपीएम से बात हुई, आरएलपी का क्या विजन है इस बार चुनाव?
किसानों और जवानों के लिए नई पार्टी बनाई है और किसान और जवान की जो बात करेगा उस पार्टी से हमारा गठबंधन होगा।
Rajasthan में एक, एक बार congress आती है, एक बार भाजपा आती है, और यहाँ की बात कर ले इतनी बार यहाँ पर congress जीती है, अगर काम नहीं किया तो इतनी बार क्यों जिता दिया congress?
केवल जातिवाद का नारा देके जीते हैं। आप देखिए छिहत्तर साल
तो ये माना जाए कि पूरी पूरी जनता जातिवाद देखती है, काम नहीं देखती।
हाँ, जातिवाद है देश में और जातिवाद के आधार पे ही यही नारे दे करके जीते हैं। आप अंदाजा कीजिए, आज की तारीख में लड़के को दांतारामगढ़ में सरकारी कॉलेज नहीं है, वहाँ हजार रुपये लगते हैं और उससे दस गुना पंद्रह गुना लगते हैं।
अभी तो मैंने उनसे पूछा, वो महिला कह रही थी कि पहले दांतारामगढ़ से सीकर जाना पड़ता था पढ़ने के लिए और अब यहीं पढ़ रहे हैं।
लड़कियों की कॉलेज है, लड़कों की नहीं। जहाँ तक सड़कों की बात है, 2021 में जो सड़कें पूरी हो जानी चाहिए थी, डेढ़ दर्जन सड़कें हैं जो 2023 तक पूरी नहीं हुई है। जो स्टेट हाईवे है माताजी से लेकर के अभी खातरियास होती हुई रेणवाल जाएगी, आगे आगे टूट बन रही है और पीछे पीछे टूट रही है।
नौ बार अगर congress जीती है तो बहुत विकास हो जाना चाहिए था, लेकिन अभी तक मूलभूत सुविधाओं तक पर काम नहीं हुआ है, पानी तक पर काम नहीं हुआ है, तो फिर और कौन से विकास काम है जो हुआ?
ना तो कोई पानी की सुविधा है, ना कोई सड़कों का है। हम एक आम जनता की तरफ से बात कर रहा हूँ, ना यहाँ पे कुछ नहीं है। इसलिए हम लोग आदरणीय देवीलाल जी चौधरी के पदचिन्हों पे चलकर दांतारामगढ़ में जननायक पार्टी का यहाँ पे हम लोग आगाज कर रहे हैं और उन्हीं के पदचिन्हों से लेकर हम लोग यहाँ पे विकास की एक भूमिका बनाएंगे।
जिन्होंने सड़क नहीं मांगी उस ढाणी में भी सड़क है, कॉलेज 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 है, इंग्लिश स्कूलें हैं युवाओं के लिए। और इन्होंने क्या किया,
का ये मानना है कि congress ने पूरा विकास कर दिया, कोई विकास की जरूरत नहीं है।
पानी का नहीं हो पाया, जिसके लिए प्रयासरत
इससे अग्री करते हैं, करते हैं आप। congress और भाजपा दोनों की चीजें, दोनों के पक्ष यहाँ पर सामने आ रहे हैं तृप्ति। और ये कह सकते हैं एक तरफ congress है, ये कह रही है कि नौ बार यहाँ पर इतना मौका आने के बाद भी पानी का मुद्दा अभी तक प्रयासरत है, लेकिन दूसरी तरफ भाजपा है, वो ये कह रही है जो अब तक यहाँ पर जीत का खाता नहीं खोल पाई, तो आखिर क्या अब तक जातिवाद पे ही चुनाव हो रहा था, काम पर चुनाव नहीं हुआ और विकास क्यों नहीं हुआ? ग्रामीण क्षेत्र में दांतारामगढ़ विधानसभा सीट आती है, अब तक काम होना चाहिए था मूलभूत सुविधाओं पर। लड़कियों के लिए तो कॉलेज है, लेकिन लड़कों के लिए कॉलेज नहीं है, सरकारी कॉलेज। तो आखिर ये कौन सी समस्या है? अगर congress इन पर काम नहीं कर पाई तो जरा पूछिए भाजपा से, क्या भाजपा करेगी इन सब चीजों पर काम?
बिल्कुल, यहाँ पर जो लगातार एक मुद्दा आ रहा है वो ये है कि भाजपा यहाँ पर खाता इसलिए नहीं खोल पाई क्योंकि जातीय समीकरण यहाँ पर अलग है, जातिवाद पर वोट दिया जाता है। पर क्या ये सही में सच है कि जातिवाद के ऊपर वोट देने की वजह से विकास यहाँ पर नहीं हो रहा और भाजपा को मौका नहीं मिल रहा? कौन सा ऐसा काम है जिस पर भाजपा लड़ेगी और जनता को आश्वस्त करेगी कि ये काम होगा तो आप भाजपा को वोट दीजिए?
भारतीय जनता पार्टी जो पानी की समस्या दांतारामगढ़ पानी की समस्या हल करेगी।
बहुत बड़ा मुद्दा कि जो समस्या अब तक congress हल नहीं कर पाई, सीपीएम हल नहीं कर पाई, उसको भाजपा हल करेगी अगर भाजपा को मौका देते हैं। एक लाइन में जवाब, इस बार भाजपा का मुद्दा क्या है?
सबसे बड़ा मुद्दा जो दांतारामगढ़ में है कि हमारे यहाँ पे हर घर में जल, यानी कि जो केंद्र की योजना है वो तो लाएंगे लाएंगे, राज्य सरकार में हमारी सत्ता आ रही है तो हम हर घर में जल और जो नहर है वो हम लाने की पूरी पूरी कोशिश कोशिश नहीं करेंगे, हम लेकर आएंगे।
भाजपा विकास के मुद्दे पे लड़ेगी। युवाओं के साथ जो धोखा हुआ है, रीट में जो चीट हुई है, 19 बार पेपर लीक हुए हैं, इस मुद्दे को लेकर हम विधानसभा में जाएंगे और युवाओं को साथ लेकर चुनाव लड़ेंगे।
युवाओं को रोजगार के संबंध में लेके जाएगी, क्योंकि कॉलेज भी अगर पहली बात तो यहाँ है नहीं, और जगह है तो ये पोजीशन है कि मात्र तीन कमरों में कॉलेज चल रहा है। अभी दो दिन पहले भी उन छात्राओं ने बहुत बड़ा आंदोलन किया था और यहाँ की पोजीशन ये है कि दांतारामगढ़ में अगर बॉयज की
शिक्षा को आगे बढ़ाने को लेकर भाजपा काम करेगी। आपसे जानना चाहूँ तो आप मुझे वो तीन मुद्दे गिना दीजिए जिसको लेकर भाजपा आगे बढ़ने वाली है और आश्वस्त भी होगी कि जनता वोट जरूर देगी।
यहाँ पर औद्योगिक क्षेत्र बने हैं, लेकिन वहाँ पे सिर्फ घास है, वहाँ पे अगर विधायक जी चाहते या कोई भी इनका जिम्मेदार आदमी जाके अगर किसी उद्योगपति के पास जाता, उससे बात करता, विनती करता, एक आधा रोजगार तो यहाँ सेट हो सकता था, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। ये सब काम जो भी रुके हुए हैं ये भारतीय जनता पार्टी कराएगी।
मेन मुद्दा तो जो रोड वाला है ना, हमारे जो वर्तमान विधायक जी है उनके गांव से सटीक होते हैं रामगढ़ रोड आता है, जमा टूटा हुआ है।
चलिए, तो डिम्पल कह सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे मुद्दे जो थे वो हमने यहाँ पर जाने, सड़कों को लेकर है, पानी को लेकर है, शिक्षा को लेकर है। कह सकते हैं कि इतनी बार अगर congress यहाँ पर आई है, इतनी बार congress पर अगर भरोसा जताया है, तो यहाँ पर विकास क्यों नहीं है? क्यों यहाँ का आमजन अभी भी पानी को लेकर त्रस्त है?
अभी के लिए हमें को दीजिए इजाजत, मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।